नमस्कार, Jyotish ek divya prakash चैनल में आप सबका स्वागत है। ज्योतिष से जुड़ी रोचक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए बात करते हैं आज के राशिफल के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों को आज कार्य क्षेत्र से राहत मिलेगी। धार्मिक आयोजन की रूपरेखा बन सकती है। बड़े लक्ष्यों के बारे में सोचना अभी टालें। मेष राशि वाले जातक शेयर मार्केट में सोच समझकर निवेश करें। इस राशि वाले जातकों के लिए यात्रा का योग बन रहा है। वृषभ राशि की बात करें तो व्यावसायिक जानकारी उनको हासिल होगी। अनुभव से उन्हें लाभ मिलेगा। पारिवारिक सदस्यों के बीच तालमेल काफ़ी अच्छा रहने वाला है। ज़रूरतमंदों की मदद करके काफ़ी खुश होंगे। आज इनका दिन बड़ा ही शुभ है। मिथुन राशि की बात करें तो निजी कार्यों को निपटाने का ये प्रयास करेंगे। अपनी गुप्त बातों को अनजान लोगों को बताना इनके लिए नुकसानदायक हो सकता है। दोस्तों के बीच में गलतफहमी बढ़ सकती है। सोच विचार कर निर्णय लें और आगे बढ़ें तो ज़रूर दिन सफल रहेगा। कर्क राशि की बात करें तो ऐसे जातक अच्छे साहित्य अथवा आध्यात्मिक विषयों में इनकी रुचि आज बढ़ेगी। आपके व्यवहार में सकारात्मक बदलाव की संभावनाएं बहुत ज़्यादा है। उच्च अधिकारियों के साथ बहुत ही अच्छे संबंध रहेंगे। रुके हुए सभी कार्य सफल होंगे। सिंह राशि की बात करें तो ऐसे जातक भावनाओं पर काबू रखें। प्रॉपर्टी संबंधी मामलों में रुकावट आ सकती है। कारोबार के विस्तार की संभावनाएं हैं। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बिल्कुल भी ना बरतें, अन्यथा स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है। कन्या राशि की बात करें तो इन राशि वाले जातकों को गलत बयानबाजी मुश्किलें बढ़ा सकती है। इस राशि वाले जातक अपने काम को समय पर पूरा करने के लिए जी जान लगा देंगे। अपनी गुप्त बातें अनजान लोगों से बिल्कुल भी साझा ना करें, अन्यथा गलतफहमी बढ़ सकती है और परेशानी में पड़ सकते हैं। तुला राशि की बात करें तो इस राशि वाले जातकों के लिए समय बहुत ही बेहतरीन है। वेतन के वृद्धि के आसार हैं। रुके हुए समस्त कार्यों में गति मिलेगी। स्वार्थी लोगों से दूरी बना के रखें। उनकी गलत सलाह आपको लक्ष्य से भटका सकती है तथा आपके कार्य क्षेत्र में कार्य को प्रभावित कर सकती है। कार्य की अधिकता के कारण आप तनाव में रह सकते हैं।
वृश्चिक राशि की बात करें तो व्यावसायिक गतिविधियों में इन्हें सतर्कता बरतनी चाहिए। लापरवाही से नुकसान हो सकता है। अधीनस्थ कर्मचारियों से तालमेल का अभाव रहेगा। मधुर व्यवहार से आप सबका दिल जीतेंगे और अपने कार्य क्षेत्र में सफल होंगे। धनु राशि की बात करें तो पुराने निवेश का फायदा मिलेगा। समस्या को बढ़ाने की बजाय उसका समाधान निकालने में समय दें तो अच्छा रहेगा। लोक कल्याण के कार्यों से जुड़कर बेहद खुश होंगे। आपके लिए यात्रा करना उचित नहीं है, इसलिए यात्रा को टालना बेहतर रहेगा। मकर राशि की बात करें तो किसी विशेष उपलब्धि मिलने से मन बड़ा ही प्रसन्न रहेगा। अनुभवी लोगों की सलाह से काम में आसानी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए समय का पूर्ण सदुपयोग करें तो परीक्षा में ज़रूर सफल होंगे। मकर राशि वाले जातकों को राजकीय कार्यों से लाभ मिलने की पूरी संभावनाएं हैं। कुंभ राशि की बात करें तो घरेलू खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है। घर के रखरखाव संबंधी योजनाओं का कार्य रूप देने के लिए बहुत ही उचित समय है। जल्दबाजी में लिया गया निर्णय आपको नुकसान पहुंचा सकता है। अपनों का साथ मिलेगा तथा आत्मविश्वास बहुत अच्छा रहेगा। मीन राशि की बात करें तो किसी बड़े प्रोजेक्ट का हाथ से निकलने के कारण मलाल रहेगा। इस कार्य को लेकर आप काफ़ी परेशान रह सकते हैं। कार्यस्थल में वैचारिक मतभेद हो सकता है। सोच समझ कर निवेश करें तो आर्थिक लाभ अवश्य होगा। मीन राशि वाले जातकों के लिए आय के स्रोत बढ़ने का योग है। अगली जानकारी के लिए चैनल को।